Hello everyone, good morning to all of you. Welcome to current affairs logics. Friends, morning हो गई है और हम आप सभी के लिए लेके आ गए हैं आज का डेली Current Affairs का इंपॉर्टेंट session. सो देखिए फ्रेंड्स, आज के इस session में हम कवर करेंगे 23 और 24 जून के इंपॉर्टेंट Current Affairs के क्वेश्चंस। सो पहले हम देखिए डेली Current Affairs के सभी इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस को कवर करेंगे, उसके बाद फ्रेंड्स मैं आपको कवर कराऊंगी कुछ Static GK के क्वेश्चंस भी, एंड then हम पिछला यानी हमारे जो सैटरडे के Current Affairs थे उनको रिवाइज भी करने वाले हैं। तो बने रहेगा इस वीडियो में शुरू से अंत तक। इस वीडियो का जो पीडीएफ है वो आप लोगों को मिल जाएगा हमारे टेलीग्राम चैनल से, जिसका नाम है Current Affairs Logics. फ्रेंड्स, यहाँ पे आपको देखिए पीडीएफ तो प्रोवाइड कराई जाती है, साथ ही में आपको जो हम Current Affairs कराते हैं, कोई भी हमारी वीडियो होती है उससे रिलेटेड हम आपको यहाँ पे क्विज भी कराते हैं ताकि आप अपने क्वेश्चंस को और भी रिवाइज कर सकें। तो आप इस ग्रुप को ज़रूर ज्वाइन करें टेलीग्राम पर आप सर्च करके। सो फ्रेंड, चलिए आज के इस इंपॉर्टेंट session को शुरू करते हैं, लेकिन चलिए थोड़ी सी मोटिवेशन ले लेते हैं एक मोटिवेशन कोट से। Push yourself because no one else is going to do it for you. देखिए, आपको खुद को ही पुश करना है। हाँ, आप किसी से मोटिवेट हो सकते हैं, कभी हम होता है ना कि थोड़ा सा हमारा मीटर डाउन होता है तो हम मोटिवेट किसी से हो सकते हैं, लेकिन आगे तो आपको खुद ही को बढ़ाना है, पुश तो आपको खुद को ही करना है, कोई और आपके लिए वो काम नहीं करेगा। इसलिए हमेशा अपने आप को देखिए मोटिवेट रखें। डीमोटिवेट वाली अगर कोई भी सिचुएशन हो ना कभी भी, तो आप उस सिचुएशन में अपने आप को पॉजिटिव रखें। पॉजिटिव रखेंगे तो आप खुद ब खुद जो है वो आगे बढ़ सकेंगे। तो चलिए फ्रेंड्स, पहले हम आज शुरू करते हैं इंपॉर्टेंट डे से। तो आज का हमारा पहला इंपॉर्टेंट डे है United Nation Public Service Day. ये दिन कब मनाते हैं? देखो 23 जून को ये मनाया जाता है। इस दिन की बात करते हैं तो ये जो दिन है देखिए, ये हमें याद दिलाता है vital role of public service in promoting community development and welfare. तो हमारी जो कम्युनिटी है, हमारा जो समुदाय है, देखिए उसके विकास और कल्याण को बढ़ावा देने में जितनी भी पब्लिक सर्विस है, जो सार्वजनिक सेवा है, उसकी जो महत्वपूर्ण भूमिका है उसकी याद दिलाता है ये दिन। इस दिन की बात करते हैं तो यूनाइटेड नेशन जनरल असेंबली ने इस दिन को डिक्लेयर किया था, 23 जून को डिक्लेयर किया था to be public service day on 20 December 2002। तो यूएन जनरल असेंबली जो है उसने 20 दिसंबर 2002 को डिक्लेयर किया था कि 23 जून को मनाया जाएगा ये दिन। अब देखो इस बार की हमें थीम ज़रूर याद रखनी है। इसकी थीम है fostering innovation amid global challenges a public sector perspective. एक और इम्पॉर्टेंट डे हमें याद रखना है friends, international Olympic day. So अंतर्राष्ट्रीय ओलंपिक दिवस की बात करें, 23 जून को ये मनाया जाता है। इस दिन जो है ना फ्रेंड्स, इंटरनेशनल ओलंपिक कमेटी जो है उसकी स्थापना हुई थी कब? 1894 में। तो इसलिए यही दिन चुना गया है इस दिन के लिए। पहला जो ओलंपिक डे है ये सेलिब्रेट हुआ था 23 जून 1948 को। इसकी थीम याद रखिएगा, छोटी है सो काफ़ी इंपॉर्टेंट रहेगी, लेट्स मूव एंड सेलिब्रेट।
अच्छा, ओलंपिक से मैं आपको कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स यहाँ पे कवर करा देती हूँ ताकि ये जो हमारा जो पॉइंट्स है ये भी हमारे एग्जाम में इंपॉर्टेंट है, कवर हो जाए। पहले ओलंपिक गेम्स कब शुरू हुए थे? ये क्वेश्चन एग्जाम में आ जाता है। 1896 को शुरू हुए थे, कहाँ पे? एथेंस, ग्रीस में। समर ओलंपिक गेम्स की बात करें तो 2024 के देखिए पेरिस में हुए थे, मतलब इस साल पेरिस में होंगे अभी समर ओलंपिक्स। उसके बाद चार साल के बाद, क्योंकि ओलंपिक्स जो होते हैं वो चार साल के बाद कराए जाते हैं। देन फिर 2028 में कहाँ होंगे? लॉस एंजल्स यूएसए में। उसके बाद 2032 में होंगे ब्रिस्बेन ऑस्ट्रेलिया में होंगे। विंटर ओलंपिक्स की बात करें फ्रेंड्स, विंटर ओलंपिक्स में देखिए जो है 2022 में हुए थे विंटर ओलंपिक, जो बीजिंग चाइना में हुए थे। अब होंगे 2026 में और ये होंगे कहाँ पे? मिलान एंड कोर्टिना इटली में। समर यूथ ओलंपिक्स जो है 2026 में होंगे और कहाँ पे होंगे? डकार सेनेगल में। तो ये अपकमिंग जो स्पोर्ट इवेंट्स हैं फ्रेंड्स, ये इंपॉर्टेंट होते हैं, इनको ज़रूर याद रखें। फ्रेंड चले मैं आपको अब तक के जो हमने इंपॉर्टेंट डेज कवर करे हैं जून के, कुछ कुछ हम डेज को यहाँ पे रिवाइज कर लेते हैं। वर्ल्ड मिल्क डे कब मनाया गया? देखिए एक जून को, जिसकी थीम रही focusing on celebrating the vital role dairy plays in delivery quality nutrition to nourish the world. तीन जून को मनाया कौन सा दिन? वर्ल्ड बाइसिकल डे, और इसकी थीम क्या रही है? Promoting health equity and sustainability through cycling. उसके बाद देखो पाँच जून को मनाया है वर्ल्ड इन्वायरमेंट डे और इसकी थीम रही land restoration, desertification and drought resilience. सात जून को फ्रेंड्स मनाया गया है वर्ल्ड फूड सेफ्टी डे, जिसकी थीम रही food safety prepare for the unexpected. आठ जून को वर्ल्ड ब्रेन ट्यूमर डे मनाया गया है और इसकी थीम रही है ब्रेन हेल्थ एंड प्रिवेंशन। उसके बाद बारह जून को फ्रेंड्स मनाया गया है world day against child labour और इसकी इस बार थीम है let's act on our commitments and child labour. चौदह जून कौन सा दिन मनाया गया? वर्ल्ड ब्लड डोनर डे और इसकी थीम क्या रही? Twenty years of celebrating giving thank you blood donors. बीस जून को फ्रेंड्स मनाया गया है वर्ल्ड रेफ्यूजी डे और इसकी थीम रही है for a world where refugees are welcomed. इक्कीस जून को friends world hydrography day celebrate किया गया और इसकी थीम रही है हाइड्रोग्राफिक इंफॉर्मेशन। इक्कीस जून को ही फ्रेंड्स इंटरनेशनल योगा डे मनाया गया है और इसकी थीम ज़रूर याद रखेंगे, yoga for self and society. तो ये कुछ इंपॉर्टेंट डेज हैं जून के। बाकी देखिए मैं आपको मंथ के एंड में जो है हर महीने के डेज़ को याद भी कराती हूँ, तो जब जून हमारा कंप्लीट हो जाएगा तो एक साथ हम जो है एक अलग वीडियो में सभी डेज़ को कवर करेंगे।
अब फ्रेंड्स शुरू करते हैं फर्स्ट क्वेश्चन से। देखिए पहला क्वेश्चन है, in which country was the national Poshan festival celebrated? राष्ट्रीय पोषण महोत्सव ये किस देश में मनाया गया? तो फ्रेंड्स ये भी फेस्टिवल जो है वो कब कहाँ पे सेलिब्रेट किया गया है? श्रीलंका में जो है फ्रेंड्स इसको सेलिब्रेट किया गया है। एक पूरा वीक जो है इसको डेडिकेटेड किया गया है इस फेस्टिवल को, जिसको कहा गया है नेशन, नेशनल पोषण वीक। और ये कब तक कंटिन्यू रहेगा? तो ट्वेंटी फोर, चौबीस जून तक जो है वो ये दिन कंटिन्यू रहेगा, यानी आज ही तक ये जो है वो पूरा हफ्ता जो है वो सेलिब्रेट किया गया है नेशनल पोषण फेस्टिवल के रूप में। ये जो फेस्टिवल है ये जून में जब फुल मून होता है ना, उस टाइम पे ये फेस्टिवल होता है। अच्छा, श्रीलंका की फ्रेंड्स बात करते हैं तो देखिए इंडिया की नेबरिंग कंट्री है श्रीलंका। यहाँ की कैपिटल है श्री जयवर्धनेपुरे कोट्टे एंड कोलंबो। करेंसी है यहाँ की श्रीलंकन रुपी। प्रेसिडेंट है रानिल विक्रमसिंघे, प्राइम मिनिस्टर हैं दिनेश गुणवर्धने। एक स्ट्रेट का नाम हमें याद रखना है जो कि है पाक स्ट्रेट, जिसे हम हिंदी में कहते हैं पाक जल डमरू मध्य। ये फ्रेंड्स इंडिया और श्रीलंका के बीच में है, ठीक है। तो पाक से पाकिस्तान मत याद रखिएगा, कई बार ऐसा होता है ना एग्जाम में जल्दबाजी में हम पाकिस्तान कर देते हैं, लेकिन पाक स्ट्रेट किसके बीच में है? इंडिया और श्रीलंका के बीच। नेक्स्ट क्वेश्चन है, which institute recently signed an MOU with National Highway Authority of India to enhance road safety through artificial intelligence? किस संस्थान ने देखिए एआई के माध्यम से सड़क सुरक्षा बढ़ाने के लिए भारतीय राष्ट्रीय राजमार्ग प्राधिकरण के साथ में एक समझौते पर हस्ताक्षर करे हैं? तो कौन से इंस्टीट्यूट ने किए हैं? सही आंसर है friends triple I T Delhi. इसका पूरा नाम क्या है देखिए, ट्रिपल I T Delhi. ये है Indraprastha institute of information technology Delhi, और इन्होंने अभी एन एच ए आई के साथ में एक एम ओ यू साइन किया है। इसमें देखो रोड सेफ्टी को और भी अच्छे से बढ़ाने के लिए ए आई का यूज़ किया जाएगा, तो ए आई बेस्ड जो सॉल्यूशंस है उनको यूज़ किया जाएगा ताकि सड़क सुरक्षा को बढ़ाया जा सके, और इसी के लिए ये एम ओ यू साइन हुआ है। नेक्स्ट क्वेश्चन है friends, who has inaugurated the national yoga olympiad in Mysore? Mysore में फ्रेंड्स बात करते हैं राष्ट्रीय योग ओलंपियाड का उद्घाटन किसने किया है? राइट आंसर है option number C Thawar Chand Gehlot. Friends Thawar Chand Gehlot जो है कर्नाटक के गवर्नर है और इन्होंने मैसूर में नेशनल योगा ओलंपियाड को इनॉग्रेट किया है। कर्नाटक की कैपिटल बेंगलुरु है, सीएम है यहाँ के सिद्धारमैया, डेप्यूटी सीएम है डी के शिवकुमार और गवर्नर कौन है? थावरचंद गहलोत।
Next question, in June 2024 the second edition of the global conference on financial resilience has organized by the College of Supervisors of RBI in which city? देखिए आरबीआई के कॉलेज ऑफ सुपरवाइजर्स के द्वारा वित्तीय लचीलेपन पर वैश्विक जो सम्मेलन का दूसरा संस्करण हुआ, ठीक है, कौन सा एडिशन हुआ है याद रखेंगे, इसका हुआ है सेकंड एडिशन इस कॉन्फ्रेंस का। कौन से शहर में ये आयोजित किया गया? तो ये कहाँ पे हुआ था कॉन्फ्रेंस? मुंबई शहर में ये कॉन्फ्रेंस हुई थी। तो ये जो ग्लोबल कॉन्फ्रेंस का दूसरा एडिशन हुआ था इसे ऑर्गेनाइज किया था मुंबई में कॉलेज ऑफ सुपरवाइजर्स, जो आरबीआई के कॉलेज ऑफ सुपरवाइजर्स है उन्होंने इसे ऑर्गेनाइज किया था। शक्तिकांत दास जो कि आरबीआई के गवर्नर हैं फ्रेंड्स, इन्होंने देखिए हाईलाइट किया है the importance of the financial sector adopting and adapted, uh, adaptive and forward looking approach to navigate emerging challenges. जो भी आने वाले चैलेंजेस हैं, जो उभरती चुनौतियां हैं, उनसे निपटने के लिए वित्तीय क्षेत्र के द्वारा अनुकूली और दूरदर्शी दृष्टिकोण अपनाने के महत्व पर प्रकाश डाला है आरबीआई के गवर्नर शक्तिकांत दास ने। तो आपको यहाँ से पॉइंट क्या याद रखना है कि ये जो कॉन्फ्रेंस थी इसका हुआ दूसरा एडिशन और ये कहाँ पे हुआ है? मुंबई सिटी में। नेक्स्ट क्वेश्चन फ्रेंड्स, अगला क्वेश्चन है Acharya Laxmikant Dixit passes away at 86। अभी देखिए हाल ही में फ्रेंड्स इनकी 86 वर्ष की आयु में जो है इनका निधन हो गया। आचार्य लक्ष्मीकांत दीक्षित किसमें महत्वपूर्ण भूमिका के लिए जाने जाते थे? आंसर है फ्रेंड्स यहाँ पे option number C, consecration of the Ram temple in Ayodhya. So यहाँ बात करते हैं, इनका नाम है फ्रेंड्स आचार्य लक्ष्मीकांत दीक्षित और अयोध्या में राम मंदिर के निर्माण में महत्वपूर्ण भूमिका निभाने वाले जो पुजारी रहे हैं उनमें से एक रहे हैं आचार्य लक्ष्मीकांत दीक्षित, जिनका निधन हो गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, union cabinet has approved 76,000 crore rupees all weather Vadhavan port in which state. केंद्रीय मंत्रिमंडल ने किस राज्य में छिहत्तर हजार करोड़ रुपए के ऑल वेदर वधावन जो बंदरगाह है इसको मंजूरी दी है? तो किस राज्य में दी है? आंसर है फ्रेंड्स महाराष्ट्र राज्य में। प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी जी के जो ये कैबिनेट है उसने अप्रूवल दिया है वधावन पोर्ट को, जो ये महाराष्ट्र में इसे इसके डेवलपमेंट को लेके जो है फाइनली अप्रूवल दे दिया गया है। ये जो बंदरगाह है इसकी बात करते हैं, सो ये बंदरगाह देखिए India Middle East Europe economic corridor और जो international north south transportation corridor है उसके माध्यम से जो एक्सपोर्ट इंपोर्ट होगा ना उसमें काफ़ी सहायता करेगा। तो इस पोर्ट के जो है डेवलपमेंट को लेके कैबिनेट ने अप्रूवल दे दिया है, कहाँ पे? महाराष्ट्र में।
महाराष्ट्र स्टेट जो है फ्रेंड्स फॉर्मेशन हुई थी इसकी फर्स्ट मई 1960 को। कैपिटल मुंबई है, सीएम है रमेश बाइस और यहाँ पे सीएम है एकनाथ शिंदे, गवर्नर है फ्रेंड्स यहाँ के रमेश बाइस। अच्छा, इसके अलावा फ्रेंड्स यहाँ के इंपॉर्टेंट नेशनल पार्क देख लीजिए, चंदोली, नेगांव, संजय गांधी और यहाँ पे है तडोबा नेशनल पार्क। महाराष्ट्र सरकार ने देखिए फ्रेंड्स अभी हाल ही में लेक लड़की स्कीम यहाँ पे स्टार्ट की थी। इसके अलावा फ्रेंड्स यहाँ पे भगवान बिरसा मुंडा रोड स्कीम भी शुरू की गई थी। नेक्स्ट याद रखेंगे मेरी माटी मेरा देश कैंपेन कहाँ पे शुरू हुआ? महाराष्ट्र सरकार ने जो है इसे शुरू किया था। महाराष्ट्र सरकार ने ही चीफ मिनिस्टर वायुश्री जो योजना है फ्रेंड्स इस योजना को स्टार्ट किया। चलिए फ्रेंड्स नेक्स्ट बात कर लेते हैं अगले इंपॉर्टेंट क्वेश्चन की। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, who has been appointed as a CMD of New India Assurance Company? New India Assurance Company की सीएमडी जो है कौन, मतलब किसे नियुक्त किया गया है? सही आंसर है friends Girija Subramaniam. So friends Girija Subramaniam ये न्यू इंडिया जो एश्योरेंस कंपनी है उसमें अपॉइंट हुई है चेयरमैन और मैनेजिंग डायरेक्टर। यहाँ पे फ्रेंड्स मैं आपको कुछ बैंकिंग सेक्टर में अपॉइंटमेंट्स रिवाइज करा देती हूँ। देखिए अभी हाल ही में पेटीएम के नॉन एग्जीक्यूटिव इंडिपेंडेंट डायरेक्टर कौन अपॉइंट हुए हैं? नीरज अरोरा। धनलक्ष्मी बैंक के एमडी सीईओ बने हैं अजीत कुमार के के। कैश फ्री पेमेंट्स के इंडिपेंडेंट डायरेक्टर बने Abhay Hota. PNB Met Life India Insurance के एमडी सीईओ बने हैं समीर बंसल और आशीर्वाद माइक्रो फाइनेंस लिमिटेड के सीईओ कौन अपॉइंट हुए हैं? सतीश नैयर। अगला क्वेश्चन है फ्रेंड्स देखिए, who has been appointed as a director of the Bharat Sanchar Nigam Limited? Short में कहते हैं इसे बीएसएनएल। तो बीएसएनएल के जो है निदेशक के रूप में किसे नियुक्त किया गया है? सही आंसर है सुधाकर राव पापा जो है ये अपॉइंट हुए हैं बीएसएनएल के फ्रेंड्स डायरेक्टर। अच्छा फ्रेंड्स यहाँ पे मैं आपको अगर बात करूँ बाकी जो है ऑप्शन की, गिरीश तांती की बात करते हैं तो अभी फ्रेंड्स ये Global Wind Energy Council India के बने हैं चेयरमैन। डॉक्टर कपिल दुआ की बात करें तो जो Asian Association of Hair Restoration Surgeons है उसके बने हैं ये प्रेसिडेंट। अमित खरे, अमित खरे का याद रखेंगे फ्रेंड्स प्राइम मिनिस्टर के जो हैं वो ये दोबारा से क्या बने हैं, एडवाइज़र बने हैं। तो ये बाकी अपॉइंटमेंट बिल्कुल अभी रिसेंट की है। यहाँ पे आई बात आई है बीएसएनएल की। बीएसएनएल का पूरा नाम है भारत संचार निगम लिमिटेड। बीएसएनएल की स्थापना हुई थी 15 सितंबर 2000 को। हेडक्वार्टर है देखिए फ्रेंड्स बीएसएनएल का न्यू दिल्ली में।
नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं, who has been appointed as a new secretary of telecom regulatory authority of India. Short में कहते हैं इसे ट्राई। ट्राई यानी भारतीय दूरसंचार विनियामक प्राधिकरण के नए सचिव कौन अपॉइंट हुए हैं? तो नए सेक्रेटरी कौन बने हैं? अतुल कुमार चौधरी। ट्राई जो है इसकी स्थापना हुई थी 20 फरवरी 1997 को। हेडक्वार्टर इसका है न्यू दिल्ली में और चेयरपर्सन है अनिल कुमार लाहोती। देखिए अनिल कुमार लाहोती तो चेयरपर्सन है और सेक्रेटरी कौन बने हैं? अतुल कुमार चौधरी। तो दोनों नाम में ना फ्रेंड्स आप लोग ना यहाँ पे कंफ्यूज नहीं होना बिल्कुल भी। नेक्स्ट क्वेश्चन है friends, who was the first women to become speaker of the Odisha assembly? Orissa विधानसभा की अध्यक्ष बनने वाली पहली महिला कौन थी? इस न्यूज़ से रिलेटेड हमारी एक अभी Current Affairs की न्यूज़ है, इसलिए यहाँ पे हमें ये भी याद रखना है कि उड़ीसा विधानसभा की अध्यक्ष बनने वाली पहली फ्रेंड्स स्पीकर, पहली वुमेन स्पीकर कौन थी? प्रमीला मलिक। ठीक है फ्रेंड्स, अब यहाँ पे हमें याद रखना है क्योंकि उड़ीसा असेंबली में अभी जो स्पीकर चुनी गई है वो भी वुमेन है। So senior BJP leader Surma Padhi, इनका नाम है फ्रेंड्स सुरमा पाड़ी, और ये चुनी गई है उड़ीसा विधानसभा की निर्विरोध अध्यक्ष। इनके अगेंस्ट में कोई नहीं थी, तो अनअपोज्ड ये जो है इलेक्ट हुई है speaker of the Odisha assembly. और प्रमीला, अ, मलिक के बाद ये दूसरी महिला बनी है जो कि मतलब दूसरी महिला है जो कि उड़ीसा असेंबली की स्पीकर चुनी गई है। तो ये बिल्कुल करंट की न्यूज़ है और मैंने फर्स्ट वाली भी इसलिए आपको बता दी क्योंकि वहाँ से भी जो है क्वेश्चन आप लोगों से पूछ सकते हैं। चलिए फ्रेंड्स नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं। Who wins prestigious Blue Planet Prize 2024? तो जो प्रतिष्ठित ब्लू प्लैनेट पुरस्कार है ये किसने जीता है? तो ये पुरस्कार जीता है intergovernmental platform on biodiversity and ecosystem services. ठीक है, यहाँ पे ऑप्शन ए हमारा सही आंसर है। और इन्हीं, इसी ऑर्गेनाइजेशन के साथ हमें एक और नाम याद रखना है क्योंकि ये, इस, इस पुरस्कार के अन्य विजेता कौन है? रॉबर्ट कोस्टांजा। तो रॉबर्ट कोस्टांजा है institute for global prosperity, university college London से। तो इकोलॉजिकल इकोनॉमिक्स जो कि है पारिस्थितिकी अर्थशास्त्र के क्षेत्र में उनके योगदान के लिए उन्हें सम्मानित किया गया है ब्लू प्लैनेट प्राइज से। जो ब्लू प्लैनेट प्राइज है देखिए इसकी शुरुआत हुई थी उन्नीस सौ बयानवे में, जब रियो अर्थ वाला समिट हुआ था उसी ईयर जो है इस प्राइज़ की शुरुआत हुई थी। ये अवार्ड एनुअली दिया जाता है जापान के आहाशी, अ, नहीं, जापान के असाही ग्लास फाउंडेशन के द्वारा।
नेक्स्ट क्वेश्चन है फ्रेंड्स यहाँ पे choose the correct statement regarding the BRICS games 2024। तो ब्रिक्स गेम अभी हाल ही में जो हुए हैं उनसे रिलेटेड यहाँ पे दो स्टेटमेंट दी गई हैं, बताना है कौन सा सही है। स्टेटमेंट देख लेते हैं पहले। पहला स्टेटमेंट है इंडियन मेंस टेनिस टीम, जो इंडियन मेंस की टेनिस टीम है उन्होंने जीता है ब्रॉन्ज मेडल इसमें उज्बेकिस्तान को हरा के। सेकंड स्टेटमेंट है कि जो ब्रिक्स गेम्स थे इस बार की कहाँ पे ऑर्गेनाइज हुए थे, रशिया में। सो फ्रेंड्स यहाँ पे जो करेक्ट स्टेटमेंट है वो ये दोनों ही स्टेटमेंट करेक्ट हैं। तो आंसर यहाँ पे होगा हमारा ऑप्शन नंबर सी। सो इस बार के जो ब्रिक्स गेम्स हुए थे 2024 में ये ऑर्गेनाइज हुए थे काजन रशिया में। मेंस की जो टेनिस टीम थी उन्होंने इसमें ब्रॉन्ज मेडल जीता है और वुमेंस की टेनिस टीम ने भी ऑल्सो कौन सा मेडल जीता है, ब्रॉन्ज मेडल। तो दोनों याद रखेंगे कि ब्रिक्स गेम्स में मेंस और वुमेंस, तो इंडिया की मेंस और वुमेंस की जो टेनिस टीम थी उन्होंने कौन से मेडल जीते हैं, ब्रॉन्ज मेडल यानी जीते हैं कांस्य पदक। नेक्स्ट क्वेश्चन है which country is hosting the forty eighth edition of the Copa America football tournament. Copa America football tournament का जो अड़तालीसवां देखिए एडिशन है इसकी मेजबानी कौन सा देश कर रहा है? तो इसके फोर्टी एट्थ एडिशन को होस्ट कर रहा है कौन सी कंट्री, यूएसए। ये दूसरी बार है देखिए जब यूएसए जो है कोपा अमेरिका जो कप है इसको जो है होस्ट कर रहा है। ओके, 2016 में यूएसए ने जो है होस्ट किया था कोपा अमेरिका कप को। सो फ्रेंड्स यहाँ हमारे हो गए हैं सभी Current Affairs के क्वेश्चंस कंप्लीट। नाउ आप डिस्कस करते हैं Static GK के क्वेश्चंस। तो पहला क्वेश्चन देखिए, which type of energy is store in a rechargeable battery. बात यहाँ पे करें कि रिचार्जेबल जो बैटरी होती है उसमें किस प्रकार की ऊर्जा स्टोर होती है, तो उसमें होती है कौन सी ऊर्जा, केमिकल एनर्जी होती है। नेक्स्ट है the element used in light bulb to produce light is. जो हम, हमारे जो बल्ब्स होते हैं देखिए उसमें प्रकाश उत्पन्न करने के लिए कौन सा जो एलिमेंट है वो यूज़ किया जाता है, तो उसमें होता है कौन सा एलिमेंट, टंगस्टन होता है। The process of converting food into energy for the body is called. भोजन को शरीर के लिए ऊर्जा में परिवर्तित करने की प्रक्रिया को क्या कहा जाता है, तो इस प्रोसेस को कहते हैं metabolism. Next question, which disease is caused by a mosquito borne virus. कौन सी इनमें से बीमारी है देखिए जो कि मच्छर जनित वायरस से होती है, तो इनमें से देखिए जो डेंगू फीवर है ये होता है मच्छर से। नेक्स्ट क्वेश्चन है what is the process of splitting atomic nuclei called. परमाणु नाभिक को विखंडित करने की प्रक्रिया क्या कहलाती है, तो इस प्रक्रिया को कहते हैं फिजन कहते हैं इस प्रक्रिया को। ठीक है फ्रेंड्स, तो ये थे हमारे आज के Static GK के क्वेश्चंस। अब फ्रेंड्स हम बात करते हैं रिवीजन क्वेश्चंस की। सो अब हम देखिए जो हमने सैटरडे क्वेश्चंस करे थे ना, उनको मैं आपको एक बार ना फिर से जो है इस वीडियो में रिवाइज करा देती हूँ।
सो देखिए फ्रेंड्स, हमारा फर्स्ट क्वेश्चन क्या है? The dash tri the India dash trilateral meeting identify new proposals to expand the Indo Pacific partnership. तो यहाँ पे तीन कंट्रीज़ के बीच में देखिए ये पार्टनरशिप हुई थी, एक तो हो गई इंडिया, बाकी दो कंट्रीज़ की बात करते हैं तो आंसर है यहाँ पे option A France Australia. Next question देख लीजिए फ्रेंड्स, अगला क्वेश्चन है which city is hosting world premier defence and security expo Eurosatory 2024। तो यूरोसेट्री 2024 की मेज़बानी कौन सा शहर कर रहा है? पेरिस, फ्रांस। इसके बाद है विच कंट्री जिसने अभी पास किया है एक बिल जिसमें हिजाब और जो अदर विदेशी परिधान है उन पर प्रतिबंध लगाने का लगाने वाला ये विधेयक है और इसे अभी हाल ही में पारित किया है ताजिकिस्तान ने। In which country was the lost city of Tuam discovered? खोया हुआ शहर टुआम किस देश में खोजा गया था? तो ये डिस्कवर हुआ था यूएई कंट्री में। According to the report of cost of living city ranking 2024, which city of India is rank most expensive city? Bharat का कौन सा शहर जो है सबसे महंगा शहर है? तो मुंबई यहाँ पे राइट आंसर है और मुंबई को वर्ल्ड लेवल पे जो रैंक मिली है वो है 136। अच्छा, बात करते हैं cost of living city ranking जो है उसमें पहले नंबर पे कौन सा शहर है? तो दुनिया में फर्स्ट नंबर पे है Hong Kong city. Who launched the first of its kind skin bank for the treatment of severe burn injuries in defense? तो ये अपनी तरह का जो पहला त्वचा बैंक है इसे शुरू किया है इंडियन आर्मी ने। Which state government has approved caste based survey in the state? कौन सी राज्य सरकार राज्य में जाति आधारित सर्वेक्षण को मंजूरी दी है? तो अभी हाल ही में इसको मंजूरी दी है झारखंड गवर्नमेंट ने। नेक्स्ट फ्रेंड्स, नाटो के नए सेक्रेटरी जनरल कौन अपॉइंट हुए हैं? Answer is Mark Rutte. So friends, यहाँ पे हमारे जो क्वेश्चंस हैं वो सारे कंप्लीट हो गए हैं। अब फ्रेंड्स मैं आपको दो, आपसे दो क्वेश्चन पूछूंगी यहाँ पे, इनके आंसर आप सभी से रिक्वेस्ट करते हैं कि प्लीज़ कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं। पहला क्वेश्चन देखिए क्या है। सो, यहाँ पे ऑटोबायोग्राफी का नाम है I have the streets a Kuti cricket story. ये ऑटोबायोग्राफी किसकी है? सिंपल हमें बताना है। सेकंड क्वेश्चन में पूछा गया है ग्लोबल एनर्जी ट्रांजिशन इंडेक्स यानी वैश्विक ऊर्जा संक्रमण जो सूचकांक आई है उसमें भारत को कौन सा स्थान प्राप्त हुआ है? तो इंडिया ने इसमें कौन सी रैंक हासिल करी है? फ्रेंड्स इनके आंसर आप हमें जल्दी से लिख दीजिए कमेंट बॉक्स में। और इसी के साथ फ्रेंड्स यहाँ पे आज का हमारा डेली Current Affairs का ये इंपॉर्टेंट session होता है कंप्लीट।
सो, कैसा लगा फ्रेंड्स आपको हमारा आज का session? आप हमें अपना फीडबैक दे सकते हैं और अगर आपको अच्छी लगी हो हमारी वीडियो, हमारा कंटेंट अच्छा लगा हो, सो आप सभी से रिक्वेस्ट है कि वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करें और बहुत ज़्यादा से ज़्यादा शेयर ज़रूर करें। और अगर आप हमारे चैनल पे नए हो, अभी तक आपने सब्सक्राइब नहीं किया, तो आप सब्सक्राइब करके ज़रूर रखें फ्रेंड्स, क्योंकि अपकमिंग वीडियोस भी बहुत इंपॉर्टेंट आने वाली है, आपको आपके एग्ज़ाम में बहुत हेल्प करेंगी। सो, यहाँ पे हम इस वीडियो को एंड करते हैं, फिर से मिलेंगे अनदर इंपॉर्टेंट क्लास में। Till then bye bye, take care, have a good day, thank you so much for watching this video.